नमस्कार, मैं रवीना MNS NEWS LIVE में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज की कुछ ताजा खबर। विदर्भ वर्धा में नाबालिग के साथ किया गया बलात्कार, नजदीकी रिश्तेदार ने ही किया 16 वर्षीय किशोरी के साथ बलात्कार। इसमें पीड़िता एक माह की गर्भवती रहने की बात सामने आई है। इस प्रकरण में सेलू पुलिस ने मामला दर्ज कर आगे की जांच शुरू कर दी। प्राप्त जानकारी के अनुसार 16 वर्षीय किशोरी को खापरी निवासी उसके रिश्तेदार ने प्रेम के जाल में फंसाकर उसके साथ शारीरिक संबंध बनाए। किशोरी किशोरी की तबीयत बिगड़ने से परिजन उसे अस्पताल ले गए, जहां किशोरी एक माह की गर्भवती होने की बात सामने आई है। वहीं आरोपी का नाम पंकज उड़ान नाम बताया जा रहा है। फिलहाल पुलिस इस मामले की जांच कर रही है। वहीं दूसरी खबर सामने आ रही है, यवतमाल में महिला के साथ की गई छेड़छाड़, खाद की थैली मांगने के बहाने से घर के परिसर में घुसे एक युवक ने महिला को गलत इरादे से स्पर्श कर छेड़छाड़ की। यह घटना घाटंजी तहसील के पालोदी में 7 जनवरी की दोपहर 3 बजे हुई। वहीं आरोपी की शिकायत कल शाम पुलिस में यह शिकायत दर्ज कराई है। वहीं पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं तीसरी खबर सामने आ रही है, वर्धा में हादसे में एक यु एक युवक घायल। ट्रिपल सीट आ रही तेज रफ्तार दुपहिया ने अन्य एक दुपहिया को जोरदार टक्कर मार दी। इसमें युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। वहीं जानकारी के मुताबिक गणेश नगर निवासी अजय दिलीप सिंह चौहान यह पेट्रोल भरने के लिए जा रहा था। इसी दौरान टक्कर लगने की वजह से वह घायल हो गया। फिलहाल वक्त हो चुका है ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद बने रहिए MNS NEWS के साथ। नमस्कार।